नमस्कार दोस्तो अगर आप भूल चुके हैं कि आपके उद्यम रेजिस्ट्रेशन साटिफिकेट में कौन सा मोबाइल नमबर और इमेल रेजिस्टर है तो इसे अब आप असानी से पता कर सकते हैं यानि दोस्तो आज हम आपको बताएंगे कि आप कैसे पता कर सकते हैं कि आपके उद्यम रेजिस्ट्रेशन साटिफिकेट में आपका कौन सा मोबाइल नमबर और कौन सा इमेल आइडी रेजिस्टर है तो दोस्तो पूरी जनकारी के लिए वीडियो में हमारे साथ आन तक बने रही है वहीं अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए तो दोस्तो इसके लिए आपको उद्यम रेजिस्ट्रेशन के ओपिसेल वेबसाइट पर आना है इस वेबसाइट का लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दिये ह उस लिंक पर आप क्लिक करके इस वेबसाइट पर आप डारेक्टली आ सकते हैं दोस्तो वेबसाइट का इंटरफेज कुछ ऐसा होगा यहाँ पर आपको टोप राइट में प्रिंट वेरिफाई का ओप्शन दिखेगा इस पर आपको क्लिक करना है और सब मेनू में आपको वेरिफाई उद्यम रेजिस्ट्रेशन नंबर का ओप्शन दिखेगा इस पर आपको क्लिक करना है इसके बाद पेज का इंटरफेज कुछ ऐसा होगा और यहाँ पर आपको उद्यम रेजिस्ट्रेशन नंबर फिल करना है जो 19 डिजिट का होता है और उद्यम से स्टार्ट होता है और इसका format कुछ ऐसा होता है तो दोस्तों यहाँ पर हम उद्यम registration number फिल करते हैं और फिर इसके बाद आपको capture फिल करना है और फिर verify पर click करना है इसके बाद आपका उद्यम registration detail सो हो जाएगा अब आपको नीचे आना है और यहाँ पर आप अपने business का detail देख सकते हैं और यहाँ पर आप अपना mobile number देख सकते हैं दोस्तों mobile number के बीच के 5 digit star में 100 होते हैं यानी mobile number के शुरू के 2 digit और last के 3 digit 100 होंगे और इसे देखकर आप पता कर सकते हैं कि आपका कौन सा mobile number और उद्यम registration के साथ लिंक है और यहाँ पर आप अपना email ID भी देख सकते हैं तो दोस्तों अब आपको पता चल गया है कि कैसे पता करना है कि कौन सा mobile number और कौन सा email ID आपके उद्यम registration certificate के साथ लिंक है तो दोस्तों यहाँ जनकारी आपको कैसी लगी हमें comment में बताएं अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को like और share करें वहीं अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को subscribe कर लीजिए तो मिलते हैं एक और नए इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए जैहिन जै भारत